Good morning all. So twelfth का एग्ज़ाम्स अपना भी नज़दीक नज़दीक आ रहा है, मज़ा आ रही होगी पढ़ाई करने में, ऐसे उम्मीद है, है ना? सुबह सुबह पढ़ रहे होगे आप लोग मस्त ठंडी में। हम्म?
हाँ सर।
तो अब हम आज पहले तो बात कर लेते हैं अकाउंट्स की, कि जो ट्वेल्थ का अकाउंट्स है आपका, उस सब्जेक्ट को हम किस तरीके से रिवाइज़ कर रहे हैं या क्या-क्या चैप्टर्स है और उसको रिवाइज़ कैसे करना है, इस चीज़ के हम बारे में हम बात करने वाले हैं, ठीक है।
Yes sir.
तो उस चीज़ पे आते पहले अपन कि क्या-क्या करेंगे सर अपन, ठीक है। तो चलो शुरू करें क्या।
हाँ सर।
एक बड़ा सा चंक है जो है पार्टनरशिप। क्या है वो? पार्टनरशिप। इसके चार या पांच चैप्टर है अपने को। पहला है फाइनल अकाउंट जो अपन ने इलेवेंथ के आखिरी में किया था, वही चैप्टर यहाँ पे पार्टनरशिप के लिए दिया है। Then फिर रिकॉन्स्टिट्यूशन वाला पार्ट है, बराबर है क्या?
हाँ सर।
तो हम्म, फटाफट से मैं रिवाइज करवा रहा हूँ कि कैसे कैसे करेंगे, क्या क्या करेंगे, ट्रिक्स क्या क्या है अपने लिए, वो सब चीज़ें हम डिस्कस कर लेते हैं एक बार, फिर आगे की बात है।
Yes sir.
तो एक है सिंपल सा फाइनल अकाउंट्स का क्वेश्चन जो बहुत सिंपल है, और एक है रिकॉन्स्टिट्यूशन। मतलब अगर पार्टनरशिप के कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ चेंज हो रहा है, पहले दो पार्टनर थे, अब नया पार्टनर और आ रहा है, या फिर पहले चार पार्टनर थे, एक पार्टनर जा रहा है, रिटायर हो रहा है, या समहाउ नेचुरली वो रिटायर हो गया, सो या फिर सब लोगों का झगड़ा हो गया, सब लोग अलग-अलग होना चाह रहे हैं, तो all those things will be covered in reconstitution वाला पार्ट। सो पहला पार्ट अपने लिए है एडमिशन, then next है रिटायरमेंट, बराबर है क्या, फिर death and dissolution. Is that so?
Yes sir.
In, इन चार पार्ट्स में अपन डिवाइड कर सकते हैं अपनी पार्टनरशिप को।
Yes sir.
क्लियर है क्या? चले आगे।
Yes sir.
तो फाइनल अकाउंट्स से शुरू करते हैं। अगले पंद्रह मिनट अपन फाइनल अकाउंट्स ख़त्म करेंगे, ठीक है। अगले फा-, अ, पंद्रह मिनट में फाइनल अकाउंट्स का पूरा ख़त्म करना है। चलो रिवीजन करते हैं फाइनल अकाउंट्स की जो आप लोगों ने कर रखा था। Just give me a minute और आप लोग भी फाइनल अकाउंट्स के नोट्स निकाल लो। I will be back in one minute.
चलिए फाइनल Accounts में क्या क्या देखने वाले हैं हम लोग, क्या दिया होगा आपको क्वेश्चन में? Trial, Trial balance and plus adjustments, है ना, ये दो चीज़ें रहेंगी आपके लिए।
Trial balance.
ट्रायल बैलेंस प्लस एडजस्टमेंट वाला पार्ट रहेगा। ट्रायल बैलेंस कैसे बनता है ये तो आपको पता है, लेजर्स के जितने बैलेंसेस बचे हैं से अगर डेबिट बैलेंस वाली चीज़ें हैं तो आप डेबिट साइड में लिखेंगे ट्रायल बैलेंस के, और क्रेडिट बैलेंस वाली चीज़ें हैं तो क्रेडिट साइड में लिखेंगे। Is that so?
Yes sir.
Then फिर debit balance either of the thing is there. देखो एक तो नॉमिनल अकाउंट है, नॉमिनल अकाउंट है तो दिस में दिस मीन्स कि ये एक तो एक्सपेंडिचर है, डेबिट बैलेंस है तो, या फिर क्रेडिट बैलेंस है तो ये आपका इनकम का पार्ट रहेगा। Is that so? बराबर क्या?
Yes sir.
तो इसका मतलब ये कहाँ जाएँगे, या तो ट्रेडिंग अकाउंट में या फिर ठीक है सिंगल इफेक्ट। अब सॉल्व करते समय हम क्या करेंगे, ट्रायल बैलेंस के और एडजस्टमेंट को पहले पढ़ लेने का, ट्रायल बैलेंस यानी एडजस्टमेंट पूरा पढ़ लेने का पहले, फिर एडजस्टमेंट के किसी चीज़ का ट्रायल बैलेंस के किसी आइटम के साथ जो लेन देन है उसको छोटा सा मार्क करने का क्वेश्चन में एक छोटा सा मार्क पुटअप करके आने का। क्लियर है क्या? क्वेश्चन जब पढ़ेंगे तो क्वेश्चन में ट्रायल बैलेंस रहेगा और आपका ये एडजस्टमेंट वाला पार्ट रहेगा। एडजस्टमेंट में जो चीज़ का इफेक्ट ट्रायल बैलेंस के किसी चीज़ के साथ रिलेटेड है तो वहाँ पे क्या करना, एक स्टार मार्क करना कि भैया ये ट्रायल बैलेंस का आइटम है ना, इसके साथ कुछ ना कुछ एडजस्टमेंट जुड़ा हुआ है, उसको भी डील करना है, तो ध्यान रहे भूल ना जाए, इसलिए वो मार्क पुटअप करके आना। क्लियर क्या करके आना, in the sense mark put up करना और फिर सॉल्व करना। क्लियर?
Yes sir.
जानवे के अलावा बाकी लोग सो गए?
No sir.
फिर कीप ऑन टॉकिंग, मैं अकेला कब तक बड़बड़ करूँ। चलो आगे फिर ट्रायल बैलेंस में से जो चीज़ें रहेंगी, ट्रायल बैलेंस हम जब देखेंगे तो उसका मोस्ट प्रोबेबली सिर्फ और सिर्फ एक इफेक्ट जाना है, या तो वो ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में जाएगा, या तो प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा, या फिर अगर असेट है तो बैलेंस शीट के असेट साइड में उसको रखना है। ऑन द अदर हैंड अगर ट्रायल बैलेंस की क्रेडिट साइड की बात करें तो ट्रायल बैलेंस की credit side either of the thing, या तो वो ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट में जाएगा, या तो फिर प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट में जाएगा, या तो फिर अब वो वहाँ पे नहीं आया तो वो लाइबिलिटी है, वो जाएगा लाइबिलिटीज में। क्लियर? फिर जैसे आरडीडी वगैरह की बात करते हैं, आरडीडी को होता है क्रेडिट बैलेंस, लेकिन वो जाता है डेटर्स में से माइनस होने के लिए, मतलब असेट साइड में जो डेटर्स अपने इनर कॉलम में लिख रखे हैं उसमें से ये आरडीडी माइनस करना होता है। क्लियर है क्या?
Yes sir.
हम्म?
Yes sir.
Yes sir.
तो three possible effects we have seen. Debit balances को या तो ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट में, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में, या फिर असेट में, और क्रेडिट बैलेंसेस को या तो ट्रेडिंग के क्रेडिट में, या तो प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट में, या तो फिर बैलेंस शीट में, या फिर असेट साइड के किसी रिलेटेड आइटम में से माइनस करने का। Done. Final accounts.
Yes sir.
हाँ सर।
आगे फिर कुछ इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट्स हम लोगों ने देखे हैं। यहाँ पे मैंने आपको एक डॉक्यूमेंट शेयर किया था, if you have that one. कौन सा डॉक्यूमेंट शेयर किया था मैंने, याद है क्या? कुछ इंपॉर्टेंट जो कंपलसरी एडजस्टमेंट्स है, जो कंपलसरी आते ही है एडजस्टमेंट, उनके बारे में बात कर लेते हैं। बोलो क्या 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 एडजस्टमेंट्स है जो आते ही है फाइनल अकाउंट्स में।
सर क्लोजिंग स्टॉक का
प्रोविजन।
चलो पहला सिंपल सा ले लेते हैं, क्लोजिंग स्टॉक। क्लोजिंग स्टॉक कहाँ कहाँ बताना है बेटा? ये ट्रायल बैलेंस में होता है कि एडजस्टमेंट में दिया रहेगा?
एडजस्टमेंट में दिया रहता है।
एडजस्टमेंट में।
और एडजस्टमेंट के दो इफेक्ट होते हैं, इतना याद रखना। दो जगह पे वो इम्पैक्ट करेगा, इतना याद रखना। कैसे कैसे? अब देखो ट्रायल बैलेंस बनने के बाद जो कुछ चीज़ें अपडेट हुई है ना, मतलब जो जिसका अकाउंटिंग नहीं कर पाए हम लोग और जो लेजर में नहीं जा पाए, वो चीज़ें आपको एडजस्टमेंट में दी होती है। बात समझ में आ रही है क्या?
Yes sir.
हम्म, मतलब अकाउंट्स बना ली और फिर पता चला अरे यार ये तो लेने का ही रह गया, ये बाकी रह गया, वो बाकी रह गया।
Yes sir.
फिर हम बोलते जान दो, अब जैसा बाकी रहा रहा है उसको अपन क्या करते हैं, अब यही के यहीं पे थोड़ा जुगाड़ कर लेते हैं, एडजस्ट कर लेते हैं इधर के इधर। तो ट्वेल्थ के हद तक इस तरीके से आपको पढ़ाया जाता है कि पहले ट्रायल बैलेंस बन चुका था, फिर कुछ चीज़ों की मालूमात अपने को मिली है, वो एडजस्टमेंट बोल के आपको दी है, उसके दो इफेक्ट होंगे। क्लोजिंग स्टॉक का एक इफेक्ट क्या होगा?
Trading account credit side.
तो ये भाई साहब ट्रेडिंग वाला आइटम है, लेकिन बैलेंस बच गया है ट्रेडिंग अकाउंट में, थोड़ा सा बैलेंस बच गया था, तो वहाँ पे लेंगे आप क्रेडिट साइड में। और, और एक जगह करंट असेट, बैलेंस शीट का करंट असेट का इम्पोर्टेंट पार्ट है ये, बराबर है क्या?
Yes sir.
तो बैलेंस शीट में जाने दो। अच्छा, और एक इसमें अब पिन मारे वाली रहती, कितने पे लेने का इसको, क्या अमाउंट पे लेने का या क्या अमाउंट पे रिपोर्ट करने का इसको, बोलो।
सर जो भी लेस मतलब लेसर वैल्यू रहेगी उसके,
जो भी कम से कम है उस वैल्यू पर।
हम्म,
मतलब मार्केट वैल्यू या फिर अपनी कॉस्ट वैल्यू में से जो भी कम रहेगी।
हाँ, This word should be there बेटा, और लिख के आना, मतलब तुम, अ, लिखेंगे ना कि हमने कॉस्ट लिया या मार्केट वैल्यू, तो नीचे नोट लिख देना market value, closing stock is to be reported lower of market value और कॉस्ट।
Yes sir.
Yes sir.
कौन सा कंसेप्ट है ये?
कंजर्वेटिज्म।
एग्जैक्टली, डन। ये रहा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो रेड कलर में लिखा है, ये तकलीफ देगा। क्लोजिंग स्टॉक तुम दो जगह पे ले लोगे, ये सिंपल वाला पार्ट है, ये इजी वाला पार्ट है, ये थोड़ा ध्यान देना है ना।
Yes sir.
Yes sir.
चलो आगे, next adjustment,
The provision for bad debts.
Provision for bad debts. इसका लॉजिक वैसे बहुत बढ़िया है, लॉजिक हमने बात भी किया है। अब देखो ट्रायल बैलेंस में दो तीन चीज़ें दिखेंगी आपको, क्या क्या डेटर्स दिखेंगे डेबिट साइड में, और अगेंस्ट क्या दिखेगा, आरडीडी, बराबर क्या
Yes sir.
ये रहेगा आपके ट्रायल बैलेंस में। और एडजस्टमेंट में चीज़ें बोली रहेंगी, क्या क्या बोला रहेगा एडजस्टमेंट में कि यार बैड डेब्ट्स हुए, एडिशनल बैड डेब्ट्स दिए होते हैं ना, और उसके बाद बोला होता है कि हमको है ना क्या करना है, आरडीडी मेंटेन करना है at the rate so and so, at the rate this percent on closing debtors, बराबर क्या। और बाद में एक एडिशनल एडजस्टमेंट बोला था कि प्रोवाइड फॉर डिस्काउंट, क्या तेजस?
तेजस, हम्म,
Yes sir.
देखो सीक्वेंस कैसे याद रखने का, ये बराबर है क्या चीज़ें? हम्म,
Yes sir.
अमाउंट्स ले ले क्या कुछ यहाँ पे? Forty thousand, one thousand five hundred, then additional bad debts two thousand, three percent and discount two percent. चलिए सॉल्व करते हैं। सॉल्व करेंगे सब लोग?
हाँ सर।
चलो फिर अब इसको दो तरीके से सॉल्व किया जा सकता है, एक जो बोर्ड्स का तरीका है उससे और एक जो मेरा तरीका है उससे, या मेरा तरीका बोलने से अच्छा जो आईसीएआई का तरीका है। तो आईसीएआई का तरीका अपन फिर से एक बार बाद में देखेंगे अपन, जब हम cafoundaion करेंगे। अभी हम बात करते हैं बोर्ड्स में कैसा प्रेजेंट करने का। सर देखो, और यहाँ पे बैड डेब्ट्स भी दिए रहेंगे। आई फॉरगॉट वन थिंग, यहाँ पे बैड डेब्ट्स भी दिए रहेंगे जो एडजस्ट करके आ चुके हैं, मतलब डेटर्स में से साइड में आ चुके हैं बैड डेब्ट्स, बराबर क्या? और जितने साइड में आना, साइड में आना बाकी है वो कितने हैं?
हाँ सर।
ये टू थाउजेंड, बराबर क्या? तो चलो शुरू करें क्या?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
तो ये आपका पीएल है। अब यूजुअली कैसे दिखाओगे, ये आपका पीएल अकाउंट है। तो पहले क्या करने का, टू बैड डेब्ट्स, कौन से वाले, जो ट्रायल बैलेंस में दिख रहे हैं, बरोबर। अपन क्या करते हैं, सिर्फ डेबिट साइड लिखेंगे। हाँ, ये प्रॉफिट एंड लॉस का डेबिट साइड है, क्रेडिट साइड इधर है, तो अभी ज़रूरत नहीं है तो अपन छोड़ देते रहे उसको। हाँ, उसके बाद क्या करने का, ये जो एडिशनल बैड डेब्ट्स हुए ना तुम्हारे, ये वाले देखो एक नंबर दो नंबर ले ले इसको, एडिशनल बैड डेब्ट्स को
Yes sir.
Yes sir.
हाँ सर।
टू थाउजेंड। अब देखो एक काम करते हैं, बैलेंस शीट में आते हैं, बैलेंस शीट की असेट साइड बना लेते हैं। डेटर्स दिखाई दे रहे हैं मेरे को, कितने के रहे डेटर्स,
Forty thousand.
Forty thousand.
Forty thousand.
Forty thousand.
और इसमें कौन से बैड डेब्ट्स अभी बाकी है, इसमें से एडजस्टमेंट वाले बैड
Adjustment वाले।
ये वाला।
डेब्ट्स क्लियर। तो इसका अकाउंटिंग हुआ है क्या, तो इसको थ्री ए कर देता मैं, थ्री ए बोले तो यहाँ से चले जाओ आप भैया बैड डेब्ट्स।
कितना बचा? थर्टी एट थाउजेंड, बराबर क्या?
हाँ सर।
इसको नम, नंबरिंग दे देता मैं थ्री ए, ठीक है।
Yes sir.
इसको नंबरिंग दे देता वन, इसको दे देता टू। क्लियर? तुमको लॉजिक लग जाएगा बाद में। आगे इसके बाद क्या करें, देखो एडजस्टमेंट हो गया, डेटर्स में से बैड डेब्ट्स चले गए, तो whether we are ready for this, this वाला adjustment, RDD three percent on closing debtors.
Yes sir.
चलो तो यहाँ पे कितना आएगा, आरडीडी कितना लेना है यहाँ पे, थ्री परसेंट कितना आ रहा है निकालो भला, आरडीडी थ्री परसेंट निकालिए कितना आ रहा है, ग्यारह सौ चालीस।
Yes sir.
Yes sir.
हम्म, अब अच्छे डेटर कितने बचे जो अपने पूरे पूरे पैसे दे देंगे, अच्छे डेटर कितने बचे जो अपने पूरे पैसे देने की संभावना है, मतलब ये, ये लोग बहुत अच्छे लोग हैं। तो अच्छे लोग जो हमारे पैसे ईमानदारी से लाके देने वाले हैं, इनको थोड़ा डिस्काउंट दे सकते हैं क्या अपन?
हाँ सर।
कितना डिस्काउंट प्रोवाइड करना है बेटा?
Two percent.
टू परसेंट। कितना होता है टू परसेंट इसका? सात सौ अड़तीस रुपया, ठीक है। मैं कैलकुलेट कर लिया। अब देखो, अब डेटर्स कितने बचे फाइनल आपके बैलेंस शीट में डेटर्स का हिसाब हो गया ख़त्म, क्लियर है क्या?
हाँ सर।
हम्म, अब ऊपर प्रॉफिट एंड लॉस में क्या क्या इम्पैक्ट होने वाला है।
Yes sir.
आरडीडी अपने को ग्यारह सौ चालीस रुपये डेबिट करना है, प्रॉफिट एंड लॉस को ऐड कर लो भला, add RDD, add closing RDD कितना, तो कुल मिला के हमारा बैड डेब्ट्स या ऐसा कुछ खर्चा कितना हो रहा है, तीन दोन पाँच सहा, क्लियर है क्या? कितना हो रहा है, छः हज़ार एक सौ चालीस, बरोबर है।
हाँ सर।
लेकिन, लेकिन,
Yes sir.
Yes sir.
लेकिन ये पूरा इस साल का खर्चा है या पहले भी कुछ खर्चा कर रखा है हमने?
पहले भी है।
तो इस साल डेबिट कितना करेंगे?
ये बोर्ड्स के लिए क्लियर है क्या? ये कंप्लीटली ये जो प्रेजेंटेशन है ना बोर्ड्स के हिसाब से, ये वाला प्रेजेंटेशन का के हिसाब से है,
Goods.
ठीक है। योर स्टेट बोर्ड एग्जाम्स के लिए ये सारा प्रेजेंटेशन रहेगा। क्लियर है क्या थिंग? अभी चीज़ क्लियर?
Yes sir.
Ultimately
Yes sir.
Yes sir. Yes sir.
दोनों ही प्रेजेंटेशन में आंसर सेम आएगा। दोनों ही प्रेजेंटेशन में ये दिखेगा कि प्रॉफिट एंड लॉस को है ना 4640 रुपीस डेबिट किए हैं in the name of bad debts and in the name in the name of provision. ऐसे दो अलग-अलग चीज़ें दिखेंगी, लेकिन जाएगा सेम। और एक लास्ट आइटम यहाँ पे बच गया है जो अलग से आपको लेना है, टू प्रोविजन फॉर डिस्काउंट, बराबर क्या? वो बाकी रह गया ना, तुझे भूल जाना जाना मुमकिन नहीं है कि नहीं? सात सौ अड़तीस रुपये
हाँ सर।
डन। ये रहा आपका डेटर्स का एडजस्टमेंट, क्लियर? सो इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर दो।
Yes sir.
This is one of the most important adjustments you have, जो तकलीफ देती है और अपनी गलती होके आती है, है ना? ठीक है, अप्रूव कर दिया तुम लोगों ने,
हाँ सर।
चलो फिर अप्रूव्ड, डन। चलिए आगे।
Yes sir.
तो ये इम्पोर्टेंट वाला एडजस्टमेंट हो गया ख़त्म। अब कौन सा एडजस्टमेंट है बेटा, बोलो नेक्स्ट एडजस्टमेंट जो यहाँ पे तकलीफ देता है इस पर्टिकुलर चैप्टर में।
तो वो insured good destroyed by fire.
Okay, third one insurance वाला एडजस्टमेंट, गुड्स। रजत जाग रहा है क्या?
हाँ सर।
आवाज़ क्यों नहीं है फिर तुम लोगों का? हाँ, गुड्स डिस्ट्रॉयड बाय फायर। हाँ, क्या होता है इसमें? गुड्स चले गए आप लोगों के, गुड्स चले गए क्या?
हाँ सर।
जब गुड्स जाते हैं हम उनको टाटा बाय बाय कहाँ से करते हैं? अरे जब गुड्स जाते हैं तो हम टाटा बाय बाय कैसे करते हैं उनको? बाय सेल्स, है ना? सेल करेंगे तभी हमारे गुड्स जाएँगे ना। सेल करते तब गुड्स जाते हैं, या फिर पार्टनर्स ड्राइंग कर लेते हैं तब जाते हैं।
हाँ सर।
और जो नहीं जाते उनको हम क्लोजिंग स्टॉक कहते हैं, बरोबर है?
हाँ सर।
अब एक नया चीज़ देखो, गुड्स अगर जल गए तो क्या वो तुम्हारे पास है या किसी पार्टनर ने विड्रॉ किए या ड्राइंग्स हुए या सेल हुए क्या जो गुड्स जल गए? तो गुड्स लॉस्ट बाय फायर, मतलब फायर ऑकर हुआ और उसमें वो जल गए तो वो हम ना बेच पाए ना किसी को ले जा पाए ना वो अब हमारा क्लोजिंग स्टॉक है, वो ट्रेडिंग में से कम कर दो। समझा क्या? समझा ये एडजस्टमेंट? ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड से उसको बाहर निकाल दो, समझे? क्योंकि अब वो हमारे पास नहीं रहे। क्लियर है क्या बात?
Yes sir.
Yes sir.
हाँ सर।
सो Example से टेन थाउजेंड के गुड्स थे वो, कितने के?
Yes sir.
कॉस्ट प्राइस उसकी टेन थाउजेंड थी, ठीक है। अब ऐसा हुआ कि अगर वो इंश्योर्ड गुड्स थे, अगर वो इंश्योर्ड गुड्स थे तो थोड़ा रिलीफ मिलेगा, बराबर है क्या?
Yes sir.
हम्म, तो कैसे रिलीफ मिलेगा आप लोगों को?
Yes sir.
ये आपका रहेगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। दर्द हो रहा है ना? दर्द हो रहा है ना गुड्स लॉस्ट बाय फायर, है ना?
हाँ सर।
Yes sir.
थोड़ा दर्द को कम करने के लिए, आपको थोड़ा सा दर्द को कम करने के लिए हम इलाज करके रखे थे पहले। क्या किया था हमने? इंश्योरेंस निकाला था, तो उसका इंश्योरेंस क्लेम अगर आया है, उसका इंश्योरेंस क्लेम अगर आया है तो दर्द कम हो जाएगा। पूरा दर्द होगा क्या यहाँ पे?
No sir.
Clear? Done. एक तो ये देखो, ये जो है goods destroyed by fire trading के क्रेडिट में लिखना और फिर प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में लाना, उसको क्लोज करना। एक नया अकाउंट ओपन होगा फॉर टेम्पररी पर्पज, वो ट्रेडिंग के क्रेडिट साइड से आएगा और इधर डेबिट करके क्लोज कर देना, बराबर है क्या? और उसके अगेंस्ट कोई इंश्योरेंस क्लेम आया है तो या तो उसमें से माइनस कर लो या प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट में बताओ, लेकिन मोर अप्रोप्रिएट is कि दोनों को साथ साथ रखो, एक जगह रखो। क्लियर? तो नेट इफेक्ट दिखे और आपको भी समझे।
Yes sir.
Done?
Sir.
हाँ,
Sir अगर पूरे टेन थाउजेंड का इंश्योरेंस रहा था।
फिर क्या करने का? पूरे टेन थाउजेंड का इंश्योरेंस अगर रहा फिर भी तुम क्या करेंगे, एक चीज़ करेंगे, यहाँ पे टेन थाउजेंड लॉस बताएँगे, लेकिन लॉस हुआ क्या हमारा कुछ? तो लिख के आना, लिख के आना ये, ठीक है क्या? अमाउंट रिपोर्ट करके आना कि जीरो अमाउंट का लॉस हुआ है हमारा, नेट लॉस कितना हुआ, जीरो रुपीज़। ये प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में आप लिख के आना, इसका एक मार्क रहेगा तुमको। मुझे तुमको दिख रहा है कि जितने का लॉस हुआ था पूरा रिकवर हो गया, तो अकाउंटिंग करने का नहीं, ऐसा नहीं रहता। अकाउंटिंग करने का, प्रॉफिट एंड लॉस में लाने का, जीरो बताने का, समझे?
Yes sir.
Done.
Yes sir.
चलो next one, Next, next adjustment.
Yes sir.
हाँ हमूला, नेक्स्ट एडजस्टमेंट क्या है बेटा? है ना हमूला है क्या कि गई छुट्टी मार ली है क्या रे वो? कृष्णा तू बता।
Sir
hmm,
interest on capital and interest on drawing.
Interest on capital, interest on drawings, बड़ा ही इंटरेस्टिंग पॉइंट पकड़ा है तुमने। कितने लोग हैं देखो वाला मीटिंग में भी?
Sir वो इसमें दिखाई नहीं दे
मैम वो सर वो हमको दिखता नहीं।
है, तुमको नहीं दिखता?
हम्म।
हाँ।
Sir screenshot भी नहीं लेते आता।
है, है कि नहीं फायदे वाला?
आता सर, आता सर, आता सर।
नहीं आता। कैसे आता? कैसे आता?
सर वो हैकर है।
तो लिया नहीं।
हाँ कैसे लेती है तू बता मेरे को, मतलब मेरे को भी समझे ना, उसको बोलूँगा मैं कि ऐसे बच्चा ऐसा कर रहे मेरे, चेंज कर फीचर। कैसे लेती है स्क्रीनशॉट बता।
सर वही जैसे सैमसंग में आता वैसे ही लेते।
अरे नहीं आने को होना यार, नहीं आने को होना, देखो
आता है क्या पर?
नहीं आ रहा है सर।
ब्लैंक आती स्क्रीन बेटा,
नहीं आता सर।
नहीं आता।
नहीं सर वो चेक नहीं किया मैंने कि वो या नहीं।
हाँ तो देखो जादू हो जाएगा तुम्हारे साथ, देखो एक बार। चलो अब कुछ इंपॉर्टेंट बातें करते हैं पार्टनरशिप की। Good morning everybody,
Good morning sir.
Everybody,
Good morning sir.
Good morning sir.
everybody good morning. बातें ये तुम कभी ना भूलना क्योंकि पार्टनरशिप में, हाँ बेटा
Hello sir. Sir good morning.
Good morning. तो बातें ये तुम कभी ना भूलना क्योंकि पार्टनरशिप में ये है लगना, और इसके बगैर पार्टनरशिप का क्वेश्चन सॉल्व नहीं होना, बराबर क्या? तो चलो जो भी पार्टनर्स है, पहले तो बात कर लेते हैं, जो भी पार्टनर्स है उनका अगर प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो की बात की है तो that includes loss sharing ratio also. Clear है क्या?
Yes sir.
If they said कि profit ratio, what they said, profit ratio, but that means profit and loss ratio. Clear क्या?
हाँ सर।
हम्म? अगर उन्होंने एक्सप्रेस किया है तो वो लेना, अगर एक्सप्रेस नहीं किया है तो क्या लेंगे? If expressed and if not.
बताइए। देखो यहाँ पे एज्यूम कर सकते लेकिन लाइफ में मत करना, बराबर ना? यहाँ पे एज्यूम कर सकते तुम, लाइफ में मत करना। किसी को तुम पसंद करते हो तो ये एज्यूम मत करना कि वो तुमको पसंद करेगा, समझे? हाँ,
यस सर।
लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे हम एज्यूम करेंगे कि हर एक पार्टनर कैसा है, इक्वल,
हाँ सर। इक्वल।
इक्वल शेयरिंग कर रहा है। कहाँ पे? जब उनके बारे में कुछ बताया नहीं गया तो हम ये एज्यूम कर लेंगे कि they are equal partner for profit and loss as well, irrespective. ये बात याद रखना, irrespective of the fact that क्या उनका कैपिटल में बैलेंस कितना है, बरोबर क्या?
हाँ सर।
हम्म, मान लो एक का है एक लाख रुपए और दूसरे का है पाँच लाख रुपए। अब बताओ इक्वल पार्टनरशिप दिखाई देगी क्या? इसे अच्छा लगेगा क्या एक बंदा एक लाख रुपए लगा रहा, एक बंदा पाँच लाख रुपए लगा रहा और दोनों इक्वली प्रॉफिट शेयर कर रहे हैं, अच्छा लग रहा है क्या? नहीं लग रहा है ना?
No sir.
तो फिर एक्सप्रेस करना चाहिए था उन्होंने। अगर एक्सप्रेस नहीं किया तो हम इक्वल पकड़ेंगे, हमको नहीं मालूम, हम इक्वल पकड़ेंगे भाई, हम झगड़ा नहीं करना चाहते किसी से, हम सबको बराबर ट्रीट करेंगे। अगर तुम्हारा प्रॉफिट एंड लॉस रेशियो, अ, दिया नहीं है तो वो इक्वल है, ऐसा पकड़ने का, खत्म करने का विषय। डन। If express तो जो दिया है वो ले लो, है ना, तो आलू ले लो। हाँ चले आगे। ये हुआ आपका profit and loss sharing ratio. उसके बाद पार्टनर्स की लाइबिलिटी कैसी है बेटा?
Unlimited joint and several.
Partners liability कैसा है? अनलिमिटेड जॉइंट यानी सेवरल। तुमने गाना सुना है क्या? शोले मूवी देखा है? शोले मूवी
नहीं सर।
हाँ सर।
नहीं देखा?
हाँ।
नहीं देखा। थीम तो पता होगा पूरा, मैंने भी नहीं देखा, लेकिन थीम तो पता होगा। जय वीरू जिग्गी एकदम कुछ भी करने का है, साथ में ही जाएँगे, लड़ेंगे, डिश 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 ऐसा वैसा। देखा है क्या? तो उसमें एक प्यारा सा सॉन्ग था, तेरी जीत मेरी जीत तेरी हार मेरी हार, ऐसी अपनी पार्टनरशिप।
Yes sir.
समझा?
हाँ सर। हाँ सर।
मतलब दूसरा कांड करेगा तो अपने को भी भुगतना पड़ेगा, और दूसरे ने अच्छा काम किया तो अपने को भी फल मिलेगा, समझे?
Yes sir.
ठीक है, joint and several यानी अनलिमिटेड।
Yes sir. Yes sir.
ठीक है, आगे चलो अब बात करते हैं, काई की बात करेंगे, types of capital. Capital account कैसे मेंटेन करते हो तुम, है ना? एक होता है कैसे, एक होता है फिक्स्ड, ये अपने लिए नया था, है ना, और एक होता है फ्लक्चुएटिंग, जो अपने को पहले से पता था। फ्लक्चुएटिंग में क्या होता है, सारे काम कहाँ से होते हैं भाई, सारी एंट्रियां कहाँ से पास होती है?
कैपिटल अकाउंट से।
हाँ, कहाँ से पास होती है सारी एंट्रियां? कैपिटल अकाउंट से। और फिक्स्ड वाले इसमें, एक मिनट, फिक्स्ड वाले इसमें, फिक्स्ड वाले इसमें कहाँ से होती है?
Current account.
Current account.
Current account. अच्छा, current account, current account by means क्या, इसमें सिर्फ करंट वाली चीज़ आनी चाहिए जो रिकरिंग है, करंट नेचर की है, बराबर क्या है ना।
हाँ सर।
और इसमें जो कैपिटल अकाउंट आएगा, मतलब इसमें दो अकाउंट अलग-अलग मेंटेन करना है। कैपिटल अकाउंट जो रहेगा उसमें से कौन सी चीज़ें आएंगी जो कैपिटल नेचर की है। कैपिटल नेचर की मतलब जो साल में एक आध बार होती है, जैसा तुमने नया कैपिटल लाया या तो कैपिटल विड्रॉ करके ले गए, ड्राइंग्स अलग बात और कैपिटल विड्रॉ करना अलग बात, क्लियर है क्या? ड्राइंग्स रूटीन के खर्चे के लिए, और तुम्हारा मतलब जो ऊपर बात की अपन ने 1 लाख वर्सेस 5 लाख का कैपिटल, तो 5 लाख में से किसी ने अगर विड्रॉ किया रहेगा तो कैपिटल अकाउंट से विड्रॉ करना in case of fixed capital method, clear क्या?
हाँ सर।
डन।
Yes sir.
हाँ sir.
So whatever profit loss whatever तुमको रूट करना है वो करंट अकाउंट से रूट करना, क्लियर? और करंट अकाउंट को कौन से कौन से टाइप के बैलेंस रह सकते हैं, या तो क्रेडिट या तो डेबिट, दोनों ही टाइप के बैलेंसेस रह सकते हैं, बराबर है क्या?
हाँ सर।
एंड कैपिटल अकाउंट को वी एक्सपेक्ट, कैपिटल अकाउंट को कौन सा रहना चाहिए, बरोबर है, लेकिन तीन में से एक आधे पार्टनर का डेबिट बैलेंस भी रह सकता है, क्लियर है क्या?
हाँ सर।
मतलब उसने ओवरड्रॉ कर लिया है खुद का कैपिटल, जितना कैपिटल लगाया था पूरा लेके चला गया और फर्म से और एक्स्ट्रा का पैसा उठा लिया, क्लियर है क्या?
Yes sir.
डन।
हाँ सर।
हाँ, अब आते हैं, बात करते हैं, देखो जो भी कुछ करेंगे, देखो जो भी करना है ना, जो भी करना है पार्टनरशिप में कैसे होता है मालूम है क्या? Whatever you have to do, whatever you want to do, पहले तो कम्युनिकेट करो एंड उसकी अथॉरिटी भी तुम्हारे पास होनी चाहिए, बरोबर है क्या?
हाँ सर।
अब अथॉरिटी कहाँ से आएगा बेटा? देखो हम दोनों ने बात की पार्टनरशिप करते हैं ऐसा वैसा, ये बात पे कोई भरोसा करेगा क्या, या लिख के होना चाहिए कुछ एग्रीमेंट अपना?
हाँ सर।
पार्टनरशिप डीड।
सर।
Partnership deed.
तो पार्टनरशिप डीड बोले तो क्या लिखा पड़ी, मतलब कॉन्ट्रैक्ट है ऑफ एजेंसी, है ना। तो इस डीड में, इस डीड में जिसको जो पावर्स दिए हैं, जिस पार्टनर को जो पावर्स दिए हैं वैसा वो कर सकता है। उसके बियॉन्ड अगर कुछ करता है तो वो उसके लिए वो रिस्पॉन्सिबल। लेकिन इस पार्टनर, इस डीड में जिसको जो पावर्स दिए उसके हिसाब से कुछ करता है और लाइबिलिटी आती है तो joint and several unlimited. Clear क्या?
हाँ सर।
Yes sir.
देन यहाँ पे हम और चीज़ें बात कर सकते हैं कि भैया देखो हमारा रेशो क्या रहेगा, क्या क्या मेंशन करना है यहाँ पे, प्रॉफिट शेयरिंग रेशो, उसके बाद में कैपिटल कंट्रीब्यूशन कैसा रहेगा, बरोबर, उसके बाद में ड्राइंग्स कैसे रहेंगे, बरोबर, कि कौन पार्टनर कितना विड्रॉ कर सकता है, ये सब चीज़ें लिख के रखेंगे हम लोग, बराबर। अब इसके साथ साथ हम क्या लिखेंगे पता है क्या? देखो यार, किसी ने अगर ज़्यादा कैपिटल दिया होगा तो उसके कैपिटल पे हमको इंटरेस्ट देना पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा?
हाँ सर।
लेकिन ये लिखा हुआ होना चाहिए। कहाँ पे लिखा होना चाहिए? पार्टनरशिप डीड में, ठीक है क्या बात समझा क्या? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देने का है, ये कहाँ पे मेंशन किया हुआ होना चाहिए कि पार्टनरशिप डीड में बोला होना चाहिए कि भैया कैपिटल पे इंटरेस्ट देने का है कितने परसेंट से मैक्सिमम। देखो बोला मैक्स परसेंटेज कितना बोला है तुमको, देखो देखो फटाफट, ट्वेल्व परसेंट है क्या एटीन है? incometax के हिसाब से ट्वेल्व परसेंट है। कोई पार्टनरशिप अपने पार्टनर्स को मैक्सिमम ट्वेल्व परसेंट का इंटरेस्ट दे सकता है। तुमको कितना बोला है देखो, नहीं बोला क्या?
बोला ही नहीं गया सर।
बट मेरे हिसाब से बोलना चाहिए उन्होंने, क्योंकि मैक्सिमम परसेंटेज ना ट्वेल्व परसेंट है as per as per incometax act. चलो ठीक है, तो यहाँ पे जितना बोलेंगे उतना करो, ये वाला छोड़ दो। लेकिन ये अगर देखो डीड में बोला तो देने का, यहाँ पे लिख लेते अपन, डीड में बोला तो देने का, ठीक है। आगे उसके बाद में हाँ अगला क्या है, ड्राइंग्स पे इंटरेस्ट। अब ड्राइंग्स कब कब किए ये नहीं पता है, डेट्स अगर दिए हैं तुमको, ड्राइंग कब कब किया है इसके डेट्स दिए हैं तो अकॉर्डिंगली कैलकुलेट करो, बरोबर, हाँ या ना।
हाँ सर।
और डेट्स नहीं दिए तो,
सिक्स मंथ्स पे।
तो एवरेज करने का और एवरेज निकालने का और सीधा सीधा गणित अगर ध्यान में रखना है तो सिक्स मंथ्स के लिए करो, बराबर, डन, क्लियर है क्या ड्राइंग्स के बारे में। और एक बात आती है यहाँ पे,
Yes.
किसी पार्टनर ने एक्स्ट्रा पैसा दिया है उसको हम क्या बोलते हैं, ये कैपिटल नहीं है लेकिन एक्स्ट्रा पैसा दे के रखा है इसने, कैपिटल के फॉर्म में नहीं है, एक्स्ट्रा पैसा दिया है यूज करने को, तो उसको बोलते हैं पार्टनर्स लोन, बराबर क्या। फिर से अब डीड में अगर बोला है कि इसको इंटरेस्ट दो तो दो, जितना डीड में बोला उतना दो। अगर not expressed, not expressed in deed then कितना देंगे,
सिक्स परसेंट।
क्लियर है क्या,
Yes sir.
Done. आगे और उसके बाद में पार्टनर्स को सैलरी वैलरी कुछ देना है तुमको, पार्टनर्स को कुछ रेम्यूनरेशन देना है तो वो भी डीड में लिख के रखना चाहिए कि कौन से पार्टनर को कितना सैलरी मिलेगा। क्लियर है क्या?
हाँ सर।
Yes sir.
हमूला है क्या? गई हमूला
हाँ सर, अब भी आई।
अभी आई? ओके।
हाँ।
सैलरी रेम्यूनरेशन क्लियर है क्या? ये सब तुमको एक्सप्रेस करके रखना है। अब क्या बचा देखो, मेरे हिसाब से पूरे एडजस्टमेंट जितने लगते हैं सारे कवर हो गए, और ये सारे एक साथ नहीं आएँगे ये भी बता दूं। इसमें से कॉम्बिनेशन ऑफ दो तीन एडजस्टमेंट तुमको पूछा जाएगा फाइनल अकाउंट्स के लिए। क्लियर है क्या? हमने पूरे मैक्सिमम देख लिए, लेकिन सारे के सारे एक क्वेश्चन में आएंगे ऐसा नहीं है, कुछ एक में आएगा, दो तीन का अलग अलग परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन से क्वेश्चन आएंगे। चलो कुछ बचा है क्या देख लो बेटा। इस इस पर्टिकुलर टॉपिक में सब हो गया।
हो गए सर।
एडमिशन सॉरी फाइनल अकाउंट्स में सब लोग देख लो एक बार। Everybody
Yes sir.
Done? Everybody done?
Done sir.
So will take two minutes का ब्रेक, थोड़ा रिलैक्स हो जाओ। टू मिनट्स बाद वापस से रिकॉन्स्टिट्यूशन वाला पार्ट चालू करेंगे, चारों पार्ट को हम कंपेयर करेंगे और चारों के ख़त्म करेंगे सब्जेक्ट यहाँ पे। चलो two three minutes break, will get back.